Hi guys, welcome back to my channel. तो मेरी तरफ से आप सबको Ramzan मुबारक। तो आज हम Ramzan Special Recipe बनाएंगे। तो चलिए कुछ मीठा बनाते हैं। तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ ब्रेड के बने Swiss Roll. तो बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे ब्रेड। तो मैंने यहाँ पर लगभग पाँच से छः ब्रेड स्लाइस ली है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने मीडियम साइज़ की ब्रेड ली है। आप यहाँ पर इससे बड़े साइज़ की भी ब्रेड ले सकते हैं। तो चलिए अब ब्रेड की हम जो साइड्स होती है उनको कट कर लेंगे, कि चारों साइड को कट करके निकाल देंगे। तो यहाँ पर हमारी ब्रेड की साइड्स कट हो गई हैं। इसी तरीके से हम सारी ब्रेड की साइड्स को कट कर देंगे। तो guys, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे channel को subscribe कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और मेरी video Ko like करिए। तो guys, हमने यहाँ पर सारी ब्रेड की साइड्स को कट कर दिया और ये जो बचे हुए साइड्स हैं इसका हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे, इनको बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं। अब यहाँ पर हम लेंगे व्हिपिंग क्रीम, जिसको मैंने बहुत ही अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और इसको थोड़ा कलरफुल बनाने के लिए मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा जेल कलर। तो मैं यहाँ पर मैंने येलो कलर का जेल कलर डाला है। तो अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे क्रीम में। तो guys, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा जो कलर है बहुत ही अच्छे से क्रीम में मिक्स हो गया है। अब इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे पाइनएप्पल क्रश। तो मैंने थोड़ा सा पाइनएप्पल क्रश लिया है, आप यहाँ पर कोई और फ्लेवर का भी क्रश ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है हाफ कप दूध, उसमें डालेंगे वन टीस्पून शक्कर और शक्कर को अच्छे से मिल्क दूध में मिक्स कर लेंगे। और जब शक्कर अच्छे से मिक्स हो जाएगी उसके बाद हम ब्रेड की एक स्लाइस लेंगे और उसको हल्का हल्का सा दूध में डिप करेंगे ताकि जो ब्रेड है बस हल्की सी गीली हो जाए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ना हो। तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से हम इसको अच्छे से हल्के हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे। तो guys, हमारी जो ब्रेड की स्लाइस है वो रेडी है। अब इसमें हम लगाएंगे पाइनएप्पल क्रश। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा पाइनएप्पल क्रश डाला है और पूरी ब्रेड में अच्छे से फैला के लगा दिया है। तो इस पाइनएप्पल क्रश लगाने के बाद हम यहाँ पर लेंगे व्हिपिंग क्रीम जो हमने येलो कलर की बनाई थी, उसको हम पूरे ब्रेड पे अच्छे से फैला के लगा देंगे। तो यहाँ पर मैं स्पैचुला की मदद से पूरे ब्रेड पे अच्छे से फैला के लगा दूँगी। तो guys, हमने क्रीम को बहुत ही अच्छे से लगा दिया और क्रीम की बहुत ज़्यादा मोटी लेयर नहीं लगानी है, एकदम मीडियम लगानी है। तो अब लगाने के बाद हम इसको बहुत ही आराम से अच्छे से रोल कर देंगे, क्योंकि जो हमारी ब्रेड है वो दूध में डिप करी हुई है। अगर इसको बहुत ज़्यादा ही टाइट मोड़ेंगे तो ये जो हमारी ब्रेड है वो टूट जाएगी। तो इस तरीके से मैंने बहुत ही हल्के से ब्रेड को रोल कर दिया है और जो एक्स्ट्रा क्रीम है उसको हम पूरे ब्रेड पे लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी और क्रीम ली है और क्रीम को स्पैचुला से पूरे रोल पे लगा दिया, या तो फिर आप इस तरीके से हाथ से पूरे रोल पे लगा सकते हैं। तो guys, हमने पूरा कवर कर दिया है रोल को क्रीम से। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो रोल है बन के रेडी हो गया है। इसी तरीके से हम बचे हुए रोल्स को भी बना के रेडी कर लेते हैं।
तो यहाँ पर मैंने फिर से एक ब्रेड की स्लाइस ली है और उसको बहुत ही हल्का हल्का सा डिप कर लिया है। डिप करने का दोनों हाथों से हल्का सा प्रेस कर दिया है। अब इसमें डालेंगे आप पाइनएप्पल क्रश। तो आप यहाँ पर पाइनएप्पल क्रश की जगह कोई और क्रश भी डाल सकते हैं, कोई और फ्लेवर का भी डाल सकते हैं, या स्ट्रॉबेरी या मैंगो कोई और फ्लेवर का डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है येलो कलर की व्हिपिंग क्रीम, तो आप इसकी जगह कोई और कलर की भी क्रीम ले सकते हैं। तो आप या तो पाइनएप्पल क्रश डाल रहे हैं तो मैंने इसलिए येलो कलर का बनाया है। आप अगर इसमें स्ट्रॉबेरी क्रश डालें तो आप इसको पिंक कलर की भी बना सकते हैं। तो चलिए इस तरीके से हम इस रोल को भी पूरे अच्छे से क्रीम से कवर कर देंगे। तो गाइज़ अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ भूलना मत, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और video Ko like कर देना। तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से हमारे जो रोल्स हैं बन के रेडी हो रहे हैं। ऐसे ही हम सारे रोल्स बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे सारे रोल बन के रेडी हो गए। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा ऊपर से भी पाइनएप्पल क्रश डाल देंगे ताकि इसका और जो टेस्ट है बहुत ही अच्छे से आ जाए। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही हल्का हल्का सा थोड़ा थोड़ा सा पाइनएप्पल क्रश डाला है। उसके बाद यहाँ पर मैंने एकदम बारीक वाली जो शक्कर आती है उसको लिया और लेने के बाद रोल पे हल्का हल्का सा डाल दिया है। बहुत ज़्यादा नहीं डाला, बस हल्का हल्का सा डाला है इसमें। अब यहाँ पर हम डालेंगे बारीक क्रश किया हुआ पिस्ता। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पिस्ता डाला है और पिस्ता डालने के बाद हमारे जो ब्रेड के बने स्विस रोल हैं वो रेडी हैं। इसे आप थोड़ी देर के लिए लगभग एक घंटे के लिए इसको फ्रिज पर रख दें ताकि ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद ये खाने में बहुत ही Tasty लगता है। आप इसको इफ्तारी के टाइम के लिए भी बना सकते हैं। तो guys अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, video Ko like करें और बेल आइकन को प्रेस करें।